नमस्कार साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि 4 अक्टूबर 2020 को यूपीएससी IAS prelims का पेपर हुआ था, जिसमें पॉलिटी सेक्शन के बारे में चर्चा कर लिए थे और उसका सारा क्वेश्चन पेपर सी सेट वाला और जीएस पेपर वन वाला भी अपलोड कर दिए थे। ये चौथा वीडियो है उस श्रृंखला का जिसमें history section के बारे में चर्चा करेंगे। हिस्ट्री से अगर देखा जाए तो करीब करीब एंशियंट हिस्ट्री से अगर देखा जाए तो नौ क्वेश्चन आए थे। एंशियंट हिस्ट्री में भी अगर कल्चर वाले पार्ट को देखा जाए तो तीन क्वेश्चन आए थे और प्योर एंशियंट से छः क्वेश्चन आए थे और कल्चर वाले से तीन क्वेश्चन आए थे। कुल मिलाकर के एंशियंट पार्ट से नौ क्वेश्चन आए थे। मेडिवल हिस्ट्री में देखें तो दो क्वेश्चन आए थे और मॉडर्न हिस्ट्री से आठ क्वेश्चन आए थे, जिसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो पहला प्रश्न है, भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में परामिता शब्द का सही विवरण निम्नलिखित में से कौन सा है? यहाँ पर जो परामिता लिखा हुआ है ये दरअसल पारमिता होना चाहिए, यहाँ पर ये त्रुटि हो गई है यूपीएससी के द्वारा। तो पारमिता क्या है, इसमें बौद्ध धर्म से संबंधित क्वेश्चन बहुत सारे पूछे गए हैं, बहुत सारे मतलब कि तीन क्वेश्चन बौद्ध धर्म से संबंधित पूछे गए हैं। तो बौद्ध धर्म यूपीएससी के परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, प्री में भी तो महत्वपूर्ण होता ही है, साथ साथ में मेंस में भी ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो बौद्ध धर्म के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर पारमिता के बारे में बात करें तो पारमिता जो है इसका जो मुख्य शब्द है, जो जिस शब्द से ये उत्पन्न हुआ है तो वो शब्द परम है। और पारमिता को पा, पाली भाषा में देखा जाए तो पारमी भी कहते थे। पारमिता का अर्थ अगर देखेंगे तो इसका मतलब होता है परिपूर्णता, यानी कुछ गुणों के चरम उन्नयन की स्थिति जब हो जाती है तो उसी को पारमिता कहते थे। महायान में देखें तो छह पारमिता बताए गए हैं, जैसे दान पारमिता, शील पारमिता, शांति पारमिता, वीर्य पारमिता, ध्यान पारमिता और प्रज्ञा पारमिता। दस भूमिका सूत्र में देखें तो चार पारमिताओं के बारे में बताया गया है, उपाय, प्राणिधान, बल, ज्ञान। और थेरवाद थेरवाद ग्रंथों में देखें तो दस पारमिताओं के बारे में बताया गया है, दान, शील, नेखम्मा, नेखम्मा मतलब त्याग, पर्ण, वीर्य, खांति, सच, अधिष्ठान, मेत्ता, उपेक्षा। उपेक्षा जो है उसका मतलब उपेक्षा है, अधिष्ठान मतलब अधिष्ठान है, सच मतलब सत्य है, खांति मतलब शांति है, वीर्य मतलब वीर्य है, पर्ण मतलब भी ये सब जो है आ, कुछ पाली भाषा के शब्द हैं जिसका सही जो तत्सम वर्ड होगा वो दूसरा होगा, जैसा कि हमने बताया।
तो जो पारमिता शब्द है ये सी ऑप्शन जो इसमें लिखा हुआ परिपूर्णताएं जिनकी प्राप्ति से बोधिसत्व पथ प्रशस्त हुआ, तो पारमिता का शाब्दिक अर्थ भी परिपूर्णताएं होता है और ये सीधा सीधा बौद्ध धर्म से संबंधित है। तो सी ऑप्शन इसमें अपने आप ही सही हो जाएगा क्योंकि इसमें बोधिसत्व, परिपूर्णताएं ये दो शब्द मिल रहे हैं जो कि बौद्ध धर्म से ही संबंधित हैं। बौद्ध धर्म के बारे में आप जानते होंगे कि बौद्ध धर्म के जो संस्थापक हैं वो गौतम बुद्ध हैं। इन्हें एशिया का ज्योतिपुंज यानी कि लाइट ऑफ एशिया भी कहा जाता था। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। इनके पिता का नाम शुद्धोधन शाक्यगढ़ के मुखिया थे। इनकी माता माया देवी की मृत्यु इनके जन्म के सातवें दिन ही हो गई थी। इनका लालन पालन इनकी सौतेली माँ प्रजापति गौतमी ने किया था। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। गौतम बुद्ध का विवाह 16 वर्ष की अवस्था में यशोधरा के साथ हुआ। इनके पुत्र का नाम राहुल था। तो ये मुख्य रूप से इनके बारे में जानकारी होना जरूरी है। और इसके अलावा महायान, हीनयान, ये सारी जो बातें हैं इसके बारे में भी, और बहुत सारी शब्दावलियाँ होती हैं जैसे धर्म चक्र प्रवर्तन, यानी कि बुद्ध ने जब अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया तो उसी को बौद्ध ग्रंथों में धर्म प्रवर्तन, धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। बुद्ध ने अपने उपदेश जनसाधारण की भाषा पाली में दिए। बुद्ध ने अपने उपदेश कौशल, वैशाली, कौशाम्बी व अन्य राज्यों में दिए, लेकिन सर्वाधिक उपदेश कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में दिए। इनके प्रमुख अनुयायी शासक बिंबिसार, प्रसेनजित व उदयन थे। बुद्ध की मृत्यु 80 वर्ष की अवस्था में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनारा, कुशीनारा यानी कि देवरिया उत्तर प्रदेश में चुंद द्वारा अर्पित भोजन करने के बाद हो गई थी, जिसे बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। तो महापरिनिर्वाण मतलब कि जब भगवान बुद्ध की जब मृत्यु हो गई तो उसी को महापरिनिर्वाण कहा जाता है। तो इस प्रकार से बहुत सारे शब्दावलियाँ हैं, जैसे एक शब्द होता है निर्वाण, तो तृष्णा को क्षीण हो जाने की अवस्था को ही बुद्ध ने निर्वाण कहा था। और विश्व दुखों से भरा है का सिद्धांत बुद्ध ने उपनिषद से लिया था। इस प्रकार से बहुत सारी ऐसी बातें, जैसे बौद्ध धर्म के त्रिरत्न पूछ लेते हैं तो बुद्ध, धम्म और संघ। बौद्ध धर्म, बौद्ध संघ में प्रविष्ट होने को उपसंपदा कहा जाता था। जब क्वेश्चन पूछ ले कभी कभी यूपीएससी में कि उपसंपदा किसे कहा जाता है, तो बौद्ध धर्म, बौद्ध संघ में प्रविष्ट होने को उपसंपदा कहा जाता था। ऐसे गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हुए बौद्ध धर्म अपनाने वालों को उपासक कहा जाता था। तो इस प्रकार से बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि जैसे इसमें बौद्ध सभाएं बहुत सारी आयोजित हुई तो उनके बारे में भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो पहले प्रश्न का सही आंसर सी वाला हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, भारतीय इतिहास के संदर्भ में अठारह सौ चौरासी का रख रखमाबाई मुकदमा किस पर केंद्रित था? ये रखमाबाई जो लिखा हुआ है ये दरअसल रुकमाबाई होना चाहिए, रुकमाबाई राउत इनका नाम था। रुकमाबाई राउत जब ग्यारह साल की थी तो इनका विवाह कराया जा रहा था। एक उन्नीस साल के व्यक्ति थे जिनका नाम था भीका जी, उनसे विवाह कराया जा रहा था, जिसका ये विरोध कर रही थी कि मेरी उम्र अभी बहुत ज़्यादा कम है। तो इन्हीं के कारण जो है एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ इक्यानबे में बना था, जिसमें उम्र बढ़ा दी गई थी, जिसका तिलक जी ने विरोध भी किया था। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने विरोध भी किया था कि जो अंग्रेजी शासन है वो हिंदू के जो धार्मिक विवाह है या धार्मिक जो रीति रिवाज हैं, संस्कृति है, उस पर हस्तक्षेप कर रही है। इसका उन्होंने विरोध भी किया था, जिसका बहुत सारे लोगों ने बाद में आलोचना भी की थी कि तिलक ने गलत विरोध किया था। तो अठारह सौ चौरासी का रखमाबाई मुकदमा जो है ये महिलाओं का शिक्षा पाने का अधिकार इससे संबंधित नहीं था। सहमति की आयु यानी कि कंसेंट ऑफ एज की जो बातें थी ये बात सही है, दूसरा वाला। और दाम्पत्य अधिकारों का प्रत्यास्थापन ये भी सही है कि दाम्पत्य अधिकार जो है यानी कि दंपति लोग कब बन सकते हैं, तो इसका अधिकार जो आयु होगा इसका अधिकार कौन डिसाइड करेगा, तो इसके लिए जो लड़ाई लड़ी गई वो रखमाबाई मुकदमा अठारह सौ चौरासी में प्रसिद्ध हुआ। यानी कि इसमें केवल दो और तीन वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, पहला ऑप्शन नहीं होगा। ए, सी और डी में पहला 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 तीनों में लिखा हुआ है, तो पहला ऑप्शन गलत हो गया तो ये तीनों अपने आप ही अलग हो जाएंगे, तो बी वाला जो बचा ये अपने आप ही आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस कारण से भारत में बीसवीं शताब्दी के आरंभ में नील की खेती का ह्रास हुआ? नील की खेती का ह्रास जो है उन्नीसवीं शताब्दी से ही होना आरंभ हो गया था। बीसवीं शताब्दी का मतलब ये है कि सन उन्नीस सौ के बाद नील की खेती का ह्रास क्यों होना शुरू हो गया, तो इसका जो प्रमुख कारण था वो था नई खोजों के कारण विश्व बाजार में इसका अलाभ कर होना। तो बी इसमें ऑप्शन सही हो जाएगा। जैसे सी ऑप्शन इसमें है कि नील की खेती का राष्ट्रीय नेताओं द्वारा विरोध किया जाना, तो राष्ट्रीय नेताओं द्वारा विरोध नहीं किया गया था, बल्कि चंपारण सत्याग्रह हुआ था जो कि महात्मा गांधी जी ने किया था, उसमें उन्होंने नील की खेती का विरोध किया था, लेकिन ये राष्ट्रीय नेताओं द्वारा पूरे राष्ट्रीय स्तर पर विरोध किया जाना ये बात गलत थी। आ, तो इसमें बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, वेलेजली ने कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस लिए की थी? यह प्रश्न इसमें है कि किस लिए की थी। तो पहला ऑप्शन है उसे लंदन में स्थित बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने ऐसा करने के लिए कहा था, तो ये बात गलत है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने मना किया था कि आ, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना आ, करना जो एक विकल्प के रूप में किया जा रहा था उसकी स्थापना उस विकल्प के रूप में ना किया जाए, क्योंकि लंदन में एक विद्यालय पहले से ही था जहाँ पर मतलब यूनिवर्सिटी टाइप का पहले से ही था, जहाँ पर इस उद्देश्य से काम किया ही जा रहा था, जिसमें जो भारत में भारतीय प्रशासनिक सेवा के जो अधिकारी हुआ करते थे उनको प्रशिक्षण देने के लिए इंग्लैंड लंदन भेजा जाता था। वहीं पर उनको आ, एक हेलेबेरी कॉलेज लंदन में हुआ करता था, वहाँ पे उनको प्रशिक्षण ट्रेनिंग दी जाती थी। तो लॉर्ड वेलेज लॉर्ड वेलेजली सोच रहे थे कि कलकत्ता में ही फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कर दिया जाए और यहीं पर ही उनको ट्रेनिंग दिया जाए, लेकिन इसके लिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने मना कर दिया था। दूसरा ऑप्शन है वह भारत में प्राच्य ज्ञान के प्रति अभिरुचि पुनः जागृत करना चाहता था, तो ये बात गलत है, वो ट्रेनिंग के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना करना चाहते थे। तीसरा ऑप्शन वह विलियम कैरी तथा उसके सहयोगियों को रोजगार प्रदान करना चाहते थे, तो ये भी बात गलत है। चौथा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, वह ब्रिटिश नागरिकों को भारत में प्रशासन हेतु प्रशिक्षित करना चाहते थे। फोर्ट विलियम कॉलेज की बात करें तो ये हुगली नदी के किनारे कोलकाता में स्थित है। इसे इंग्लैंड के जो राजा थे विलियम तृतीय, उनके नाम पर इस फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई थी। ईस्ट इंडिया कंपनी को सोलह सौ अट्ठानबे में कालीकट, गोविंदपुर और सूतानुती नामक तीन गांव मिले थे जहां पर फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई। फोर्ट विलियम कॉलेज के पहले जो प्रेसिडेंट थे उनका नाम था चार्ल्स आयट फोर्ट विलियम, और कोलकाता नगर की स्थापना जॉर्ज चार्नॉक ने की थी। और भारतीय नागरिक सेवा का प्रशिक्षण केंद्र बनाया जाना था, इसके लिए इसकी स्थापना की गई थी। तो इसका सही ऑप्शन डी वाला हो जाएगा। अगला प्रश्न, भारत के इतिहास के संदर्भ में उल गुलान अथवा महान उपद्रव निम्नलिखित में से किस घटना का विवरण है? तो जो उल गुलान अथवा महान उपद्रव है ये बिरसा मुंडा से संबंधित है। बिरसा मुंडा विद्रोह अठारह सौ निन्यानवे से अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ के बीच में हुआ था बिरसा मुंडा विद्रोह, जिसको उल गुलान अथवा महान उपद्रव की संज्ञा भी दी जाती है। इस प्रकार से अन्य बहुत सारे जो विद्रोह थे, जो आ, कह सकते हैं जो किसान विद्रोह थे या जनजातियों द्वारा विद्रोह थे, ऐसे अनेक विद्रोह चलाए गए थे, जिसमें से एक प्रमुख विद्रोह बिरसा मुंडा वाला विद्रोह भी था, जिसको उल गुलान अथवा महान उपद्रव की संज्ञा भी दी जाती है। इसे अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ के बीच में चलाया गया था। इसके अलावा जो सबसे पहला विद्रोह था वो सन्यासी विद्रोह था, जिस जो बिहार और बंगाल क्षेत्र में चलाया गया था। इसको केना सरकार द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। दूसरे देखें फ़कीर विद्रोह था जो कि बंगाल में चला था। पहाड़िया विद्रोह बिहार के भागलपुर में चला था। तिलका मांझी जी ने इसका आ, पैरोकार किया था। भील विद्रोह था, इसी प्रकार से बहुत सारे विद्रोह, अहोम विद्रोह, बहावी विद्रोह, कोल विद्रोह, भूमिज विद्रोह, खासी विद्रोह, कंध विद्रोह, इसी प्रकार से नील विद्रोह था जो कि बंगाल और बिहार में चला था तिरुत सिंह के पैरवी में। और उसी में से एक बिरसा मुंडा वाला विद्रोह भी चला था जो कि झारखंड में चला था। और बिरसा मुंडा को वहाँ का भगवान भी कहा जाता है, उनको पूजा जाता है, उनकी बहुत बड़ी प्रतिमा भी वहाँ पे लगी हुई है। अगला प्रश्न, प्राचीन भारत के विद्वानों साहित्यकारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जो इसमें पाणिनि पुष्यमित्र शुंग से संबंधित हैं, तो ये बात गलत है। अमर सिंह हर्षवर्धन से संबंधित है, ये भी बात गलत है। कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय से संबंधित हैं, तो ये बात इसमें सही है। यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है केवल आ, तीन वाला जो है ये इसमें सही हो जाएगा। और इस बार यूपीएससी में जो स्रोत वाले प्रश्न हैं, यानी कि भारतीय इतिहास के जो स्रोत जानकारियाँ जहाँ से मिलती हैं, इसके बारे में प्रश्न पूछे गए हैं। अगर हम पाणिनि की बात करें तो इन्होंने एक रचना लिखी थी जो कि इनको संस्कृत भाषा में प्रथम इनका रचना भी है, जिसके बारे में आप जानते ही होंगे। और जितने भी यूनानी रोमन लेखक हुए, चीनी लेखक हुए या अरबी लेखक हुए, उन वो जो स्रोत रहे हैं उनके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है इस बार, और इसी प्रकार के ही प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अगला प्रश्न है, भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। औरंग, ये एक प्रकार से जो प्रशासनिक व्यवस्था है, प्रशासनिक में भी जो राजकोषीय व्यवस्था है उसके बारे में प्रश्न पूछा गया है कि कौन सा शब्द किसके लिए था। तो औरंग राजकोष का प्रभारी, ये गलत है। बेनियान एजेंट, ये ईस्ट इंडिया कंपनी का भारतीय एजेंट था, तो ये बात सही है। और मीरासीदार राज्य का नामित राजस्वदाता, ये बात सही है। केवल दो और तीन इसमें सही हो जाएगा। भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अस्थाविरवादी महायान बौद्ध धर्म से संबंध है, संबद्ध है, तो बौद्ध धर्म वाला दू, दूसरा प्रश्न है। पहला प्रश्न था जो पारमिता वाला शब्द था उसके संदर्भ में, और दूसरा प्रश्न फिर से आ गया है बौद्ध धर्म में। तो पहला कथन गलत है। लोकोत्तरवादी संप्रदाय बौद्ध धर्म के महासांधिक संप्रदाय की एक शाखा है, ये बात सही है। और महासंधिकों द्वारा बुद्ध के देवत्वरोपण ने महायान बौद्ध धर्म को प्रोत्साहित किया, तो ये बात सही है। तो केवल दो और तीन वाला इसमें सही हो जाएगा।
इसमें अगर हीनयान बौद्ध महायान की बात आई है तो जो चतुर्थ बौद्ध संगीत हुआ था, तो चतुर्थ बौद्ध संगीत के बाद बौद्ध धर्म दो भागों में बढ़ गया था, हीनयान और महायान में। तो आपको पता होगा कि बौद्ध सभाएं चार हुई थी। प्रथम बौद्ध संगीत राजगृह में हुआ था अजातशत्रु के शासनकाल में। द्वितीय बौद्ध संगीत सबाकामी में हुआ था कालाशोक के शासनकाल में। तृतीय बौद्ध संगीत मोगिलपुत्त तिस्स में हुआ था अशोक के शासनकाल में। चतुर्थ बौद्ध संगीत वसुमित्र या अश्वघोष की अध्यक्षता में कुंडलवन में हुआ था कनिष्क के शासनकाल में। और जो चतुर्थ बौद्ध संगीत हुआ था जो कि कनिष्क के शासनकाल में हुआ था कुंडलवन में, उसी में बौद्ध धर्म दो भागों में बढ़ गया, हीनयान और महायान में। बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का आदर्श बोधिसत्व है। बोधिसत्व दूसरे के कल्याण को प्राथमिकता देते हुए अपने निर्वाण में विलंब करते हैं। और हीनयान का आदर्श अरहत पद को प्राप्त करना है। जो व्यक्ति अपनी साधना से निर्वाण की प्राप्ति करते हैं उन्हें ही अरहत कहा जाता है। यानी जो व्यक्ति अपनी साधना से निर्वाण की प्राप्ति करते हैं उन्हें अरहत कहा जाता है। इस प्रकार से हीनयान महायान के बारे में जो बहुत ही सूक्ष्म बातें हैं वो इसमें पूछा गया है। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, केवल दो और तीन वाला। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन औद्योगिक क्रांति के द्वारा 19वीं शताब्दी के पूर्वार्ध में, यानी कि 1800 से पहले, यानी कि हम कह सकते हैं कि 1750 के बाद, उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में भारत पर पड़े प्रभाव की सही व्याख्या करता है? तो औद्योगिक क्रांति जब हुआ तो पहला ऑप्शन इसमें सही है, भारतीय दस्तकारी उद्योग नष्ट हो गए, सभी लोग जानते हैं इसके बारे में। दूसरा ऑप्शन, भारत के वस्त्र उद्योग में मशीनों का बड़ी संख्या में प्रवेश हुआ, ये बात गलत है। भारत में वस्त्र उद्योग में मशीनों का आगमन नहीं हुआ, मशीनें इंग्लैंड में ही थी और वहीं पर ही यहाँ से कच्चे माल कपास वगैरह जाया करते थे और वहाँ पे पक्का माल बन करके भारत में आता था। मशीनें इंग्लैंड में ही लगी हुई थी, भारत में कोई भी मशीनें नहीं आई थी। तीसरा ऑप्शन, देश के अनेक भागों में रेलवे लाइनें बिछाई गई। तो देश में आ, कुछ रेल लाइनें बिछाई गई थीं ताकि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो भारत में अच्छे से व्यापार कर सके, लेकिन अनेक भागों में रेलवे लाइनें बिछाई गई, ये तथ्य इसमें गलत है। ब्रिटिश उत्पादन के आयात पर भारी शुल्क लगाया गया था, तो ये बात बिल्कुल गलत है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए वाला सही हो जाएगा। <clears throat> Bharat के इतिहास में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। राजा भोज के अधीन प्रतिहारों का उदय हुआ। <clears throat> इसमें दरअसल घटनाक्रम बताना है कि कौन सा घटनाक्रम एक कालक्रम के अनुसार सही व्यवस्थित किया कर सकते हैं आप। तो इसके लिए जितने भी वंश हुए हैं उनके बारे में जानकारी होना ज़रूरी होता है। जैसे कि मौर्य वंश है तो इसकी संस्थापना जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी 322 ईसा पूर्व में। अच्छा, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद इनके पुत्र बिंदुसार और फिर उनके पुत्र अशोक आए थे। अशोक ने बारह शिलालेख बनाए थे और शिलालेख से भी इस बार प्रश्न पूछा ही गया है। फिर शुंग वंश आया जिसके संस्थापक पुष्यमित्र शुंग थे। इनकी राजधानी विदिशा थी। सातवाहन जो राजवंश था उसके संस्थापक शिमुक थे। चेदी राजवंश इसके खारवेल प्रमुख राजा थे। इसके बाद विदेशी आक्रमणकारी आए जिसमें हिंद यूनानी, फिर शक आए। शक में जो प्रथम राजा था वो मोआ था। फिर पल्लव आए, फिर कुषाण आए। कुषाण में कुषाण का जो संस्थापक था कुषाण वंश का वो कुजुल कड़फिसेस था। फिर गुप्त वंश आ जाता है जिसके संस्थापक श्रीगुप्त थे और इसमें चंद्रगुप्त प्रथम जो है वो इसका महान शासक था। तो इस प्रकार से जैसे गोपाल है, पाल वंश है, तो पाल वंश की स्थापना जो है गोपाल ने की थी, ये बात सही है। गोपाल द्वारा पाल राजवंश की स्थापना की गई थी, तो ये बात सही है इसमें। लेकिन इसमें कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है तो इसमें सी वाला ऑप्शन हो जाएगा। सबसे पहले दूसरा सही हो जाएगा इसमें। दूसरा वाला सबसे पहले होगा महेंद्र वर्मन प्रथम के अधीन पल्लव सत्ता की स्थापना, ये पहले हुआ। गोपाल द्वारा पाल राजवंश की स्थापना ये उसके बाद हुआ। राजा भोज के अधीन प्रतिहारों का उदय ये उसके बाद हुआ। और सबसे लास्ट में परांतक प्रथम द्वारा चोल सत्ता की स्थापना की गई। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा उपवाक्य उत्तर हर्षकालीन स्रोतों में प्रायः उल्लिखित हुंडी के स्वरूप की परिभाषा बताता है? तो हुंडी ये विनिमय पत्र हुआ करता था एक प्रकार से। अगला प्रश्न, स्वतंत्रता संग्राम के समय लिखी गई सखाराम गणेश देउस्कर की पुस्तक देशेर कथा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देशेर कथा सखाराम गणेश देउस्कर द्वारा लिखी गई थी, ये एक मराठी थे। देशेर कथा में मुख्य रूप से बंगाल के बारे में जानकारी दी गई थी। बंगाल के जो वहाँ की जो अर्थव्यवस्था वगैरह थी उसके बारे में मुख्य रूप से जानकारी दी गई थी। और जो बंगाल से जो राष्ट्रवाद का अभ्युदय हुआ भारत में, उसमें भी मुख्य रूप से देशेर कथा जो पुस्तक थी इसका प्रमुख योगदान भी था। और 1904 में इसकी रचना की गई थी और 1910 में ही जो अंग्रेज़ थे इस पर, इस पुस्तक पर बैन भी लगा दिए थे। तो इसका जो तीसरा ऑप्शन सही है, देउस्कर द्वारा देश शब्द का प्रयोग बंगाल क्षेत्र के विशिष्ट संदर्भ में किया गया था, ये बात गलत है।
बंगाल क्षेत्र के विशिष्ट संदर्भ में किया गया था, तो ये बात गलत है। तो देउस्कर द्वारा देश शब्द का प्रयोग जो है वो भारत के संदर्भ में किया गया था, लेकिन ये बात सत्य है कि देशेर कथा में मुख्य रूप से बंगाल के बारे में बताया गया था, लेकिन बंगाल को एक देश के रूप में ना मानते हुए पूरे भारत को एक देश के रूप में माना गया था और बंगाल को एक इकाई के रूप में माना गया था, जिसमें एक देश की कथा के बारे में बता, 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 बताया गया था, जिसमें मुख्य रूप से बंगाल को फोकस किया गया था। पहला ऑप्शन, इस पुस्तक ने औपनिवेशिक राज्य द्वारा मस्तिष्क के सम्मोहक विजय के विरोध में चेतावनी दी थी, ये बात सत्य है। इस पुस्तक ने स्वदेशी नुक्कड़ नाटकों तथा लोकगीतों को प्रेरित किया, ये भी बात सत्य है। तो पहला दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा ए वाला। अगला प्रश्न, गांधी इरविन समझौते में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित था या थे? तो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लेने के लिए कॉन्फ्रेंस को आमंत्रित करना, ये बात सत्य है। असहयोग आंदोलन, यहाँ पे इंग्लिश में अगर देखा जाए तो इसको आ, आ, कुछ दूसरा लिखा हुआ है, इंग्लिश में इसको सिविल ओबीडिएंट मूवमेंट लिखा हुआ है, यानी कि सविनय अवज्ञा आंदोलन जिसे बोलते हैं। तो असहयोग आंदोलन के संबंध में जारी किए गए अध्यादेशों को वापस लेना, ये भी बात सही है इसमें। और चौथा, केवल उन्हीं कैदियों की रिहाई जिन पर हिंसा का अभियोग नहीं था, तो ये भी बात सही है। तो एक, दो और चौथा ऑप्शन सही है इसमें, यानी कि बी वाला। अस्पृश्य समुदाय के लोगों को लक्षित कर प्रथम मासिक पत्रिका वेताल विध्वंसक किसके द्वारा प्रकाशित की गई? तो गोपाल बाबा वलंगकर द्वारा प्रथम मासिक पत्रिका वेताल विध्वंसक लागू किया गया, मतलब प्रकाशित किया गया। और ज्योतिबा फुले की बात करें तो इन्होंने गुलामगिरी लिखी थी। महात्मा गांधी की बात करें तो ये नवजीवन नामक पत्रिका निकाला करते थे। भीमराव अंबेडकर जी ने, भीमराव रामजी अंबेडकर जी ने, इन्होंने इनहेलेशन ऑफ कास्ट नामक पुस्तक की रचना की थी, जो कि जो गोपाल बाबा वलंगकर ने लिखा था बेटाल विध्वंसक, उस पे उससे ही प्रेरित था, जो कि भीमराव अंबेडकर जी ने इनहेलेशन ऑफ कास्ट की रचना की थी। अगला प्रश्न, भारत के इतिहास के संदर्भ में कुल्यावाप तथा द्रोणावाप शब्द का क्या निर्दिष्ट करते हैं? तो कुल्यावाप, द्रोणावाप और अक्षवाप, ये तीनों शब्द जो हैं वो भूमि माप से संबंधित थे, जो कि बंगाल में भूमि मापन के लिए इन तीनों शब्दों का प्रयोग किया जाता था जब गुप्त पीरियड था, यानी कि गुप्त वंश का जब साम्राज्य था। तो, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए से हो जाएगा भूमाप। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस शासक ने अपनी प्रजा को इस अभिलेख के माध्यम से परामर्श दिया था? ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, अशोक ने इसको दिया था। उन्होंने अपने इस अभिलेख में क्या बातें कही थी कि कोई भी व्यक्ति जो अपने संप्रदाय को महिमा मंडित करने की दृष्टि से अपने धार्मिक संप्रदाय की प्रशंसा करता है या अपने संप्रदाय के प्रति अत्यधिक भक्ति के कारण अन्य संप्रदायों की निंदा करता है, वह अपितु अपने संप्रदाय को गंभीर रूप से हानि पहुंचाता है। ये बात अशोक ने कही थी अपने शिलालेख के माध्यम से।
अगला प्रश्न है, प्राचीन भारतीय गुप्त राजवंश के समय में संदर्भ में नगर घंटशाला, कदूरा तथा चौल किस लिए विख्यात थे? तो विदेशी व्यापार करने वाले बंदरगाह थे ये सारे, घंटशाला, कदूरा, चौल। जैसे कि इस तस्वीर में देखेंगे तो यहाँ पर ये चौल लिखा हुआ है, ये चौल। इसके अलावा और नीचे आएंगे तो और भी सारे इसमें जितने भी ये सब पोर्ट्स हैं, बंदरगाह हैं, यहाँ से व्यापार होता था। तो चौल एक बंदरगाह यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो चौल, कदूरा, घंटशाला ये गुप्त राजवंश में विदेशी व्यापार करने वाले बंदरगाह हुआ करते थे। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो इस वीडियो में मुख्य रूप से इतना ही। जैसा कि पहले बताया कि नौ प्रश्न एंशिएंट हिस्ट्री से आया था, जिसमें से छः प्योर रूप से एंशिएंट, तीन कल्चर से, मेडिवल से दो, मॉडर्न से आठ क्वेश्चन आए थे। तो इस वीडियो में मुख्य रूप से इतना ही। आगे की जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी है, ज्योग्राफी है, इन सबसे रिलेटेड भी वीडियोस लाएंगे ताकि यूपीएससी आईएएस के प्रीलिम्स में जितने क्वेश्चन पूछे गए थे उसका सही तरीके से विश्लेषण कर सकें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।